स्टूडेंट्स, तो आज हम करने जा रहे हैं Mathematics की worksheet नंबर 83 और class 9। आज का जो टॉपिक है वो है surface areas and volumes. Okay, सबसे पहले अपना नेम, क्लास टीचर नेम और डेट ज़रूर मेंशन करेंगे, उसके बाद ही worksheet स्टार्ट करेंगे। ये worksheet है रिवीजन, कौन सी नंबर worksheet की, worksheet नंबर 46। इसमें आपको दिया गया है select the correct answer in question number 1 to 4। Question number 1 to 4 जो है आपके, इसमें आपको ऑप्शंस दिए गए हैं, करेक्ट ऑप्शन आपको बताना है, लेकिन इसके लिए आपको सॉल्यूशन करना पड़ेगा। उसके अलावा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ टू इलेवेंथ क्वेश्चन तक आपको देखने को मिलेगा कि आपको क्वेश्चन दिए गए, इनके प्रॉपर सॉल्यूशन आपको करने हैं। Okay, Covid appropriate behaviour, C A B message दिया गया है कि to stay safe in the fight against COVID nineteen wear a mask. Okay, so हमारा सबसे पहला क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। इसमें बोला गया है कि find the surface area of a sphere of radius 5.6 centimetre. तो 5.6 सेंटीमीटर क्या है, रेडियस है, ठीक है। और आपको क्या बताना है इसमें, आपको बताना है सरफेस एरिया। तो चलिए इसका सॉल्यूशन हम नेक्स्ट स्लाइड पर देखेंगे, बट इसका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी 394.24 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये स्क्वायर है, ओके, सेंटीमीटर स्क्वायर। देन इसके बाद है क्वेश्चन नंबर सेकंड, इसमें है find the total surface area of a hemisphere and a solid hemisphere each of radius 10 centimetre. So यहाँ आपको, आपको क्या बोला गया है कि टोटल सरफेस एरिया फाइंड करना है किसका, of a hemisphere and solid hemisphere. Solid hemisphere और हेमिस्फीयर दोनों का टोटल सरफेस एरिया आपको बताना है। और यहाँ पे रेडियस क्या दिया गया है, 10 सेंटीमीटर। उसके अलावा पाई की वैल्यू आपको दी गई है, सो आपको यही पाई की वैल्यू यूज़ करनी है। आप देख, देख भी सकते हैं, आपको पिक्चर भी दी गई है, ठीक है, ये पिक्चर आपको दी गई है। इसमें आंसर है option number A 628 centimetre square and 942 centimetre square. चलिए सॉल्यूशन भी देख लेते हैं। सो यहाँ पे आंसर नंबर 1, इसमें आपको क्या दिया गया, radius 5.6 centimetre, surface area of sphere क्या है, 4 पाई आर स्क्वायर। सो यहाँ पे 4 पाई की वैल्यू जो है आ, आपको यहाँ पे नहीं दी गई है फर्स्ट क्वेश्चन में, सेकंड में दी गई है, फर्स्ट में नहीं दी गई है। सो फर्स्ट पे आप 22 अपॉन में 7 लिख सकते हैं। देन आर की वैल्यू पुट करेंगे और उसके बाद आप देखेंगे 5.6 था। मैंने आपको बहुत बार बताया कि पॉइंट को आप हटा के क्या कर सकते हैं, नीचे आप देख सकते हैं कि डिनोमिनेटर में पॉइंट के बाद यहाँ पे कितनी डिजिट है, 1 डिजिट है, मीन्स 6, एक नंबर यहाँ पे है तो एक ज़ीरो हम लगा देंगे। सो ये क्या हो जाएगा, 56 अपॉन में 10 हो जाएगा। ओके, ऐसे ही आप दूसरी यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे स्क्वायर है, दोनों डिजिट में हमने यही किया है। इसके बाद हम क्या करेंगे, जो वैल्यूज़ कैंसिल हो सक कैंसिल हो जाएंगी उन्हें कैंसिल कर देंगे, क्योंकि ये इजी कर देता है सॉल्यूशन को। सो उसके बाद यहाँ क्या बचेगा, 4 मल्टीप्लाई 22 मल्टीप्लाई 8 मल्टीप्लाई 56 अपॉन में 100। ओके, सो आप इन सभी वैल्यूज़ को मल्टीप्लाई करेंगे, आंसर आएगा 300।
Ninety four point two four, ठीक है, आंसर ये आएगा। अब इसमें पॉइंट कैसे लगा, आप देख सकते हैं कि नीचे हंड्रेड था तो दो ज़ीरो थे, तो हमने क्या किया, टू और फोर, दो नंबर के बाद क्या लगा दिया, पॉइंट। सो यहाँ पे आंसर है three hundred ninety four point two four centimetre square. Okay, option number C. Then question second है, रेडियस आपको दिया गया है, टोटल सरफेस एरिया निकालना है किसका, हेमिस्फीयर का और सॉलिड हेमिस्फीयर का। सो यहाँ पे फॉर्मूला पुट करना है टू पाई आर स्क्वायर और three pi r square. Two और पाई की वैल्यू गिवन है आपको, रेडियस भी आपको दोनों में क्या दिया है टेन, सो टेन लिखेंगे और उसके बाद आप इसमें क्या करेंगे, जो वैल्यूज़ कैंसिल होती है उन्हें कैंसिल करेंगे और पॉइंट हटाने के बाद आपको पता है कि क्या लगेंगे, दो ज़ीरो लगेंगे नीचे। सो यहाँ पे दोनों ज़ीरो से दोनों ज़ीरो कैंसिल हो गए। सो यहाँ पे टू मल्टीप्लाई थ्री हंड्रेड फोर्टीन और इसका आंसर आ जाएगा six hundred twenty eight centimetre square. Like that आपको सेकेंड क्वेश्चन में भी, जो इसका सेकेंड पार्ट है सेकेंड क्वेश्चन का, इसमें थ्री पाई आर स्क्वायर दिया है, सो यहाँ टू की जगह थ्री लग जाएगा और जब आप मल्टीप्लाई करेंगे सो थ्री मल्टीप्लाई थ्री हंड्रेड फोर्टीन आंसर आ जाएगा nine hundred forty two centimetre square. So option number A is correct. Then question third है, the surface area of a sphere is five thousand five hundred forty four centimetre square, find its diameter. So आपको यहाँ पे स्पेयर का क्या दे रखा है, सरफेस एरिया दे रखा है और आपको डायमीटर फाइंड करना है। सो सबसे पहले आप रेडियस फाइंड करेंगे, देन उसको डबल कर देंगे। सो यहाँ पे क्या आ जाएगा, डायमीटर आ जाएगा। So option number B correct है, forty two centimetre. Question number fourth है, assuming the earth to be a sphere of radius six thousand three hundred seventy kilometre, how many square kilometres is the area of the land if three fourth of the earth's surface is covered by water. Okay, so इसमें आपको क्या बोला गया कि assume the assuming the earth, आपको अर्थ को अज्यूम करना है कि क्या है, to be a sphere of radius, जिसका रेडियस इतना है, how many square kilometres is the area of the land. तो कितना होगा एरिया ऑफ लैंड किलोमीटर में, three, if three fourth of the earth surface is covered by water, अगर थ्री फोर्थ उसमें क्या है, कवर्ड है वाटर से। सो इसका सॉल्यूशन देख लेते हैं। ऑप्शन ए वैसे करेक्ट है। जो थर्ड क्वेश्चन है इसमें है surface area of a sphere four pi r square लिखेंगे। ओके, आपको यहाँ पे सरफेस एरिया दिया गया है, ये लिखेंगे। देन फॉर्मूले में जो जो वैल्यूज़ आपको पता है, फोर ट्वेंटी टू अपॉन में सेवन और रेडियस आपको यहाँ से फाइंड करना है। सो रेडियस फाइंड करने के लिए आप क्या करेंगे, आप देखेंगे सभी वैल्यूज़ इस साइड लेके आ जाएंगे, देन आपको ये कुछ इस टाइप से दिखेगा। उसके बाद जो वैल्यूज़ कैंसिल होती है उन्हें कैंसिल कर देंगे, एंड में आपके पास बचेगा r square equal sixty three multiply seven, ठीक है, और इन दोनों को मल्टीप्लाई करके क्या हो जाएगा फोर हंड्रेड फोर्टी वन।
आफ्टर दिस आप क्या करेंगे, 441 किसका स्क्वायर होता है, 21 का स्क्वायर होता है। सो 21 का स्क्वायर लिख सकते हैं, स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। सो यहाँ पे आर जो आ जाएगा वो क्या होगा, 21। अब 21 को आप मल्टीप्लाई कर देंगे 2 से तो हमारा क्या आ जाएगा, डायमीटर। सो 42 यहाँ पे सेंटीमीटर आपका आंसर आ जाएगा। Then area of land, area of land क्या है, आपको पता है कि 1 है, ठीक है, टोटल, और टोटल में से आप 3/4 अगर माइनस कर देंगे जो कि वाटर एरिया है तो लैंड एरिया आ जाएगा। तो यहाँ पे आपने यही किया, सो एरिया ऑफ लैंड आ गया 1/4। देन आपको रेडियस दिया गया है, so area of land equal क्या हो जाएगा, surface area of sphere multiply 1/4। So यहाँ पे आप surface area 4 pi r square multiply 1/4, okay. Then इसको सॉल्व करेंगे, सो 4 से तो 4 कैंसिल हो जाएगा डायरेक्ट। आफ्टर दिस 22 अपॉन में 7 और यहाँ पे रेडियस जो दिया गया इसे लिखेंगे और जब इसे सॉल्व करेंगे सो आपका आंसर आ जाएगा, आप देख सकते हैं option number A, okay, 127527400 kilometre square, okay. Then question number fifth है यहाँ पे, the diameter of the moon is approximately 1/4 of the diameter of the earth, find the ratio of their surface areas. तो आपको यहाँ पे क्या बोला गया, डायमीटर ऑफ द मून, जो डायमीटर है किसका, मून का, is approx 1/4 of the diameter of the earth, ठीक है, अर्थ के 1/4 है। सो इसका सॉल्यूशन आपको रेशो में यहाँ पे रेशो फाइंड करना है सरफेस एरिया का। सो यहाँ पे let diameter of earth, earth का डायमीटर हमने एक्स मान लिया, डायमीटर ऑफ मून क्या होगा, एक्स बाय फोर्थ होगा, जैसा आपको क्वेश्चन में दिया है उसके अकॉर्डिंग। तो डायमीटर भी क्या हो जाएगा, यहाँ पे आप देखेंगे कि अगर अर्थ का एक्स था डायमीटर, सो रेडियस हो जाएगा एक्स बाय टू। ऐसे ही अगर अर्थ जो मून है, ठीक है, मून का डायमीटर एक्स बाय फोर है, सो मून का यहाँ पे रेडियस क्या हो जाएगा, एक्स बाय फोर अपॉन में टू, ठीक है। सो यहाँ पे फोर और टू मल्टीप्लाई होंगे, सो एक्स बाय टू आ जाएगा, एक्स बाय एट आ जाएगा, ठीक है। Ratio of their surface area, so surface area of moon और सरफेस एरिया ऑफ अर्थ, ठीक है, ये फॉर्मूला लिखेंगे। सो 4 पाई आर स्क्वायर फार्मूला होता है। सो 4 पाई, ठीक है, और ये क्या है, radius of moon and radius of earth, ठीक है, आर स्क्वायर। सो 4 पाई से 4 पाई कैंसिल हो गया, क्या बचा यहाँ पे, सिर्फ आर स्क्वायर बचा, ठीक है, दोनों तरफ। और आपने क्या किया, उनकी वैल्यूज पुट कर दी जो कि अभी आपने यहाँ पे लिखे हैं, ठीक है। सो ये वैल्यूज़ यहाँ पुट करेंगे, फिर इनका स्क्वायर कर देंगे, सो क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर अपॉन में 64, देन नीचे क्या होगा, डिनोमिनेटर में एक्स स्क्वायर अपॉन में 4, ठीक है। उसके बाद दोनों वैल्यूज़ अगर आप इस वैल्यू को ऊपर लेके आ जाएंगे, ठीक है, सो ये कुछ ऐसे हो जाएगा, एक्स स्क्वायर अपॉन में 64 मल्टीप्लाई 4 अपॉन में एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा और 64 से 4 कैंसिल होगा, सो वन बाई सिक्सटीन आ जाएगा answer. So ratio of their surface area is one by sixteen, ठीक है।
वन रेशो सिक्सटीन। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स्थ है, a right circular cylinder just encloses a sphere of radius R, find the. अब यहाँ पे आपको राइट सर्कुलर सिलेंडर जो आप देख सकते हैं पिक्चर, ठीक है, इसके अकॉर्डिंग आपको तीन चीज़ें पूछी गई हैं। आपको बताना है कि सरफेस एरिया ऑफ स्फीयर क्या होगा, curve surface area of cylinder और ratio of areas obtain in first and second. Okay, so इसका सॉल्यूशन बहुत सिंपल है। सरफेस एरिया ऑफ स्फीयर क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर, और आपको यहाँ पे आर रेडियस को बोला गया कि आर आपको लेना है, कैपिटल आर, इसका ध्यान रखना है, ठीक है, स्मॉल नहीं लिखना है। उसके बाद है curve surface area of cylinder, so two pi r h होता है, height of cylinder r plus r, so two r हो जाएगा। So curve surface area of cylinder क्या होगा, two pi r and two r, so four pi r square. Okay, then ratio क्या हो गया, क्या होगा, रेशो होगा आप देख सकते हैं four pi r square then four pi r square, और इसको आप कैंसिल कर देंगे तो वन इस टू वन का रेशो आ जाएगा। देन क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है, a sphere, a cylinder and a cone are of the same radius and same height, find the ratio of their curve surface areas. So यहाँ पे आपको स्फीयर, सिलेंडर एंड कोन दिया गया है, ठीक है, सेम रेडियस और सेम क्या है, हाइट है। आपको रेशो फाइंड करना है कर्व सरफेस एरियाज का। ओके, सो आपको क्या है दिया गया, curve surface area of sphere क्या होता है, four pi r square, curve surface area of cylinder क्या होता है, two pi r h, height of cylinder क्या है, r plus r means two r, curve surface area of cylinder क्या क्या होगा, two pi r and two r, so ये हो जाएगा four pi r square. So इसमें अगर आप देखें तो क्या है, curve surface area of cone, curve surface area of cone क्या होता है, पाई आर एल। सो सबसे पहले यहाँ आप एल देखेंगे कि L square equal h square plus r square, इसको कैसे फाइंड करेंगे, इसे आप फाइंड करेंगे टू आर स्क्वायर, ठीक है, एच ये है, देन आर की जगह क्या लिखेंगे, आर की जगह लिखेंगे आर स्क्वायर, और दोनों वैल्यूज़ अगर आगे देखें तो यहाँ पे पहले स्क्वायर करेंगे, सो फोर आर स्क्वायर हो जाएगा, दोनों को ऐड करेंगे तो हो जाएगा answer five r square. Okay, और उसके बाद जो एल है इसका स्क्वायर इस पे रूट के रूप उसमें आ जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा, सो यहाँ पे हो जाएगा root five r. Okay, so यहाँ पे curve surface area of cone क्या हो जाएगा, pi r L, pi r and root five r. So यहाँ पे ये आर टू टाइम्स है, सो आर का स्क्वायर हो जाएगा, तो आंसर आएगा root five pi r square. Ratio अगर हम देखें तो curve surface of sphere, curve surface of cylinder and curve surface of cone, ठीक है, तीनों जो हमने अभी यहाँ पे लिखे ये पुट करेंगे वैल्यूज़, और उसके बाद आर square and pi, यहाँ पे तीनों में हम कैंसिल कर सकते हैं, देख सकते हैं कि इनको हम अगर हटाएंगे तो क्या होगा, four ratio four ratio root five. Okay, तो रेशो आ गया। देन इसके बाद क्वेश्चन एट है, show that the surface area of a sphere is the same as that of the lateral surface of a right circular cylinder that just enclose the sphere. So इसमें आपको surface area of sphere four pi r square लिखना है। Lateral surface area of cylinder क्या होता है, two pi r h, then two pi r और यहाँ पे एच की जगह टू आर। ओके, सो यहाँ पे क्या हो जाएगा, four pi r square. Then surface area of sphere क्या होगा, equal lateral surface area of cylinder. So यहाँ पे क्या होगा, height of cylinder r plus r equal to r. Okay, then question number ninth है, the diameter of a sphere is decreased by twenty five percent, by what percent will its curve surface area decrease. Okay, so curve surface area क्या है, equal four pi r square. ठीक है, इसे आप कैसे लिखेंगे, टू, जो टू आर स्क्वायर है, ठीक है, यहाँ पे स्क्वायर लिख सकते हैं इसे भी स्क्वायर के रूप में, तो pi two r square. Then आप देख सकते हैं कि टू आर क्या होगा, equal d diameter, so new diameter d dash, so d upon में one minus twenty five by hundred d. Okay, so जब इसका एलसीएम लेके इसे सॉल्व करेंगे सो हो जाएगा hundred minus twenty five d upon में हंड्रेड, और जब इसे सब्ट्रैक्ट करेंगे सो सेवेंटी फाइव डी अपॉन में हंड्रेड, और कैंसिल करने पे वैल्यूज आ जाएंगी three by four d. New curve surface area of sphere क्या हो जाएगा, थ्री डी, ठीक है, in bracket pi three d upon में फोर स्क्वायर। ओके, सो यहाँ पे जब इसे सॉल्व करेंगे सो यहाँ पे क्या हो जाएगा, नाइन, ठीक है, थ्री की जगह क्या हो जाएगा, नाइन हो जाएगा, पाई नाइन डी का स्क्वायर अपॉन में सिक्सटीन, ठीक है, स्क्वायर कर दिया आपने। After this change in curve surface area, अब कर्व सरफेस एरिया में क्या चेंज है, आप देख सकते हैं कि nine by sixteen pi d का square minus pi d square upon में pi d square multiply hundred, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखें तो आप कॉमन ले लेंगे इन दोनों को, पाई डी स्क्वायर को यहाँ कॉमन लेंगे तो आप देख सकते हैं कि नीचे जो पाई डी स्क्वायर है, ठीक है, इससे कैंसिल हो जाएगा न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में दोनों वैल्यूज़। सो यहाँ पे आपके पास क्या वैल्यू बची, नाइन अपॉन में सिक्सटीन माइनस वन। सो यहाँ पे हम इसको सॉल्व करेंगे एलसीएम लेके, नाइन माइनस सिक्सटीन अपॉन में सिक्सटीन हो जाएगा, देन मल्टीप्लाई हंड्रेड। सो यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे तो आंसर आ जाएगा माइनस सेवन अपॉन में सिक्सटीन मल्टीप्लाई हंड्रेड।
सेवन और हंड्रेड को मल्टीप्लाई कर देंगे, सो आंसर आ जाएगा माइनस सेवन हंड्रेड अपॉन में सिक्सटीन, और इन दोनों को डिवाइड कर देंगे, सो यहाँ माइनस में आएगा आंसर और पॉइंट में भी आएगा minus forty three point seven five percent. Okay, then question number tenth है, the internal and external diameter of a hollow and hemi hollow hemi spherical vessel are 24 centimeter and 25 centimeter respectively. The cost of painting 1 square centimeter of the surface is 5 paise. Find the total cost of paint the vessel all over. ठीक है, सो आपको यहाँ टोटल कॉस्ट बतानी है पेंट की कि वेसल को, ठीक है, जो पूरा पेंट किया है उसका। सो इंटरनल डायमीटर है 24 सेंटीमीटर, इंटरनल रेडियस क्या हो जाएगा 12 सेंटीमीटर्स का हाफ, एक्सटर्नल डायमीटर 25 है, सो इसका रेडियस हो जाएगा यहाँ पे 12.5 centimetre. So total area of to be painted, कितना टोटल एरिया पेंटेड है, सो जो आप देख सकते हैं इसमें टू पाई आर का square minus two pi r square, दो रेडियस है यहाँ पे, एक है स्मॉल और दूसरा है कैपिटल। ठीक है, तो हमें इंटरनल और एक्सटर्नल जो है इनका दोनों का निकालना है टोटल सरफेस एरिया, और उसके बाद माइनस कर देना है। सो यहाँ पे हमने टू पाई को कॉमन ले लिया और r square minus r square, ठीक है। सो टू मल्टीप्लाई ट्वेंटी टू अपॉन में सेवन, दोनों का रेडियस यहाँ पे क्या होगा, आप देख सकते हैं कि ए, ए का स्क्वायर, ठीक है, माइनस बी का स्क्वायर। सो ये फॉर्मूला अगर आपने पढ़ा हो तो ए प्लस बी इक्वल और ए माइनस बी, ये कुछ ऐसा होता है फॉर्मूला। सो हम इसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे वैल्यूज़ लिखेंगे, ठीक है। सो यहाँ पे एक बार एक ऐड में, एक बार सब्ट्रैक्ट में, क्योंकि ये थोड़ा डिफिकल्ट होगा, ये ज़्यादा इजी होगा आपके लिए। सो इसको सॉल्व करेंगे। सो 24.5 मल्टीप्लाई 0.5, यहाँ पे आप जब वैल्यू को मल्टीप्लाई करेंगे इन तीनों को, सो आपके यहाँ पे क्या आ जाएगी वैल्यू 539 अपॉन में 7, और इन दोनों को जब डिवाइड करेंगे so 77 centimetre square. Cost of painting, cost of painting के लिए क्या करेंगे, 1 सेंटीमीटर स्क्वायर आपको दे रखा है यहाँ पे रुपीज़ 0.05, सो यहाँ 77 का निकालना है आपको, तो इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, आंसर आ जाएगा रुपीज़ 3.85। ओके, क्वेश्चन 11 है, a wooden toy is in the form of a cone surmounted on a hemisphere. The diameter of the base of the cone is 16 centimeter and its height is 15 centimeter. Find the cost of painting the toy at rupees 7 per 100 centimeter square. So यहाँ पे हम सॉल्यूशन देखेंगे। Total area to be painted, total area कितना पेंटेड करना है, Pi r L plus two pi r square. ठीक है, आप देख सकते हैं कि ये कुछ ऐसे है, तो इसका और इसका आपको बताना है। ठीक है, तो एरिया निकालने के लिए डायमीटर 16 सेंटीमीटर दिया है, रेडियस आ जाएगा 8 सेंटीमीटर, हाफ कर देंगे। अब यहाँ पे लेटरल सरफेस एरिया निकाल लेंगे हाइट और रेडियस से। ठीक है, सो यहाँ पे हाइट दे रखी है 15 और रेडियस 8, देन दोनों को इस दोनों का स्क्वायर करेंगे और ऐड करेंगे, सो 289। और अगर आप इसका क्या कर देंगे, अगर आप देखें 289, ये किसका स्क्वायर होगा, 17 का, और ये दोनों का स्क्वायर कैंसिल होंगे, सो यहाँ पे आंसर आ जाएगा 17 centimetre. Then pi r multiply L plus two r, so यहाँ पे पाई की वैल्यू और आर की वैल्यू, देन एल जो स्लैंट हाइट है, जो भी वैल्यूज़ आपने फाइंड किए सारी पुट कर देंगे और इसको जब सॉल्व करेंगे सो आंसर आ जाएगा 829.71 centimetre square. Cost of painting के लिए आप क्या करेंगे, कॉस्ट ऑफ पेंटिंग के लिए 100 सेंटीमीटर स्क्वायर आपको इक्वल, ठीक है, रुपीज़ सेवन। सो 1 सेंटीमीटर स्क्वायर के लिए आप क्या कर देंगे, सेवन अपॉन में हंड्रेड, आंसर आपका क्या आएगा 829.71। और जब आप इसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं, पॉइंट हटाएंगे तो यहाँ पे 100 हो जाएगा और यहाँ पे आप 100 100 मल्टीप्लाई होके कितना हो जाएगा, 10,000 नीचे डिनोमिनेटर में, बाकी ऊपर वाली दोनों वैल्यूज़ जब करेंगे मल्टीप्लाई सो क्या हो जाएगा यहाँ पे 58,791 रुपीज़ में क्या होगा 58.0791। ओके, सो यहाँ पे आपका आंसर कंप्लीट होता है, worksheet कंप्लीट होती है। क्वेश्चन थोड़े बड़े थे आज के और क्वेश्चन 11 थे, सो आपको इस worksheet को ध्यान से करना पड़ेगा क्योंकि आज की worksheet थोड़ी सी टफ है पहले की वर्कशीट्स के मुकाबले। सो इससे क्वेश्चन आपको आएंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपको जो मिलेंगे वो, अ, 4-5 मार्क्स में मिल सकते हैं। ओके।